नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे होलाष्टक 2023 में हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, क्या अशुभ है और क्या शुभ है। दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते होंगे कि इस साल होली 8 मार्च को है। लोग एक दूसरे को गुलाल लगाकर मिठाइयां पकवान खाकर इस दिन को खूब एंजॉय करते हैं। हालांकि हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार होली से आठ दिन पहले सभी शुभ कार्यों को रोक दिया जाता है। इन आठ दिनों में किसी भी तरह का शुभ कार्य जैसे गृह प्रवेश, विवाह, मुंडन संस्कार आदि करना वर्जित माना जाता है। इस अवधि को होलाष्टक कहा जाता है। होलिका दहन के दूसरे दिन यानी होली से एक दिन पहले फिर से शुभ कार्यों की शुरुआत हो जाती है। और इस साल होलाष्टक में आठ दिन की जगह नौ दिन पड़ रहे थे। तो चलिए आपको बताते हैं इन नौ दिन में आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। होलाष्टक 2023 के दौरान हमें क्या करना चाहिए था? पूजा पाठ करना शुभ माना जाता है। भगवान विष्णु के साथ अन्य देवी देवताओं की पूजा अवश्य करें। मंगल ऋण मोचन स्रोत और श्री सूक्त का पाठ अवश्य करें। हर तरह के संकट दूर होने के साथ कर्ज से मुक्ति मिल जाती है। हनुमान जी के साथ भगवान नरसिंह की पूजा करना शुभ होता है। रोगों से छुटकारा पाने के लिए शिव पूजा और महामृत्युंजय मंत्र का अनुष्ठान करें। होलाष्टक के दौरान हवन करना शुभ होगा। हवन में गुड़, हल्दी की गांठ, कनेर के फूल और पीली सरसों से आहुति जरूर दें। होलाष्टक के दौरान क्या नहीं करना चाहिए? किसी भी तरह के शुभ और मांगलिक कामों को करने की मनाही है। होलाष्टक के नौ दिनों तक शादी, विवाह, मुंडन, छेदन, गृह प्रवेश आदि सोलह संस्कार मांगलिक काम ना करें। भूमि पूजन, नया व्यापार न शुरू करें और न किसी यात्रा पर जाएं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, इसमें दी गई जानकारी आपको समझ आई होगी। इसी तरह के और वीडियोस मेरे चैनल पर मिलेंगे और आप सभी को मेरी तरफ से होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। Thanks for watching.